नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार। दोस्तों आज बहुत ही खतरनाक कंपैरिजन होने वाला है बिकॉज आज हमारे सामने है न्यू मारुति 2023 के Brezza Vxi और हम लोग इसका कंपैरिजन करेंगे नेक्सॉन के XM वेरिएंट के साथ में। वेल दोस्तों आपको बता दें दोनों ही वेरिएंट एक्चुअली क्या है, सेकंड बेस वेरिएंट है। दैट्स वाई मैंने इन दोनों ही वेरिएंट्स को चूज़ किया हुआ है। और मैं ये समझता हूँ कि काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि यार नेक्सॉन ले या फिर ब्रेजा ले, तो उन सारी चीज़ों को लेके आपका जो डाउट है वो आज की इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। कोई भी डाउट आपका नहीं बचेगा। फिर भी हालांकि कोई अगर बच जाए तो आप मुझे पर्सनली व्हाट्सअप कर सकते हैं, प्लस में कमेंट्स करके भी मेरे को आप बता सकते हैं। वेल दोस्तों मारुति ब्रेजा एक ऐसी गाड़ी है, no doubt best compact SUV है, just because new feature, new look और न्यू डिज़ाइन के साथ में लॉन्च हुई है। और इसके भाई स्मार्ट हाइब्रिड इंजन तो कहने क्या बहुत ही शानदार है। वेल दोस्तों ये वाला जो हमारे पास में VXi event आप देख सकते हैं, इसमें सेंटर लॉकिंग मिल जाती है, लॉक अनलॉक का बटन आपको मिलेगा, की भी आपको देखने के लिए मिल जाता है। और साथ में दोस्तों फ्रंट का लुक बहुत ही शानदार है। Projector base LED, projector base halogen headlamps आपको इसमें मिलते हैं। और इसमें आपको मिलता है 1.5 लीटर का इंजन, वो भी स्मार्ट हाइब्रिड, स्मार्ट हाइब्रिड जो कि आपको 101 BHP की पावर प्लस 136 Nm का टॉर्क गाड़ी जनरेट करके दे देती है। बहुत ही शानदार पावर आपको मिल जाता है भाई। इसमें 1.5 लीटर इंजन मिल रहा है, वो भी 4 सिलेंडर का चौदह सौ बासठ सीसी का इंजन मिल जाता है। स्मार्ट हाइब्रिड में मिलेगा, के फिफ्टीन सी का दोस्तों आपको मिल जाता है। फ्रंट का look full sporty, full dynamic और बहुत ही अट्रैक्टिव लुक आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है। सुजुकी का लोगो आपको मिलेगा, क्रोम का वर्क भी आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है। और नो डाउट जब भी गाड़ी रोड में चलती है तो भाई बहुत ही, इवन कुछ लोगों ने तो इसका वाइट कलर लेके इसको बिल्कुल रेंज रोवर ही लिखवा लिया है और इसकी वजह से ये गाड़ी भाई बहुत ज़्यादा बिकती है। और अगर आप मारुति के शोरूम में जाएंगे इवन तो वहाँ पे तो लोग बोलते हैं भाई ये चरस है बिल्कुल, मतलब मिल ही नहीं रही है गाड़ी। इस तरीके से लोग तो एक्स्ट्रा एसेसरीज के में पैसे डाल के गाड़ी को ले रहे हैं और कंपनी वाले भी इसे फोर्सफुली, हाँ बिल्कुल दोस्तों फोर्सफुली मतलब कि भैया एसेसरीज आपको लेनी है तो लेनी है, तभी आपको गाड़ी मिलेगी, अनलेस आपको नहीं मिलेगी। तो ये वाला सीन चल रहा है कुछ, क्योंकि भाई सेलिंग बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा लोगों की डिमांड पड़ गई है। अब अगर बात की जाए नेक्सॉन के बारे में तो नेक्सॉन में सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है दोस्तों वो है इसका safety. Like five rated global NCAP में 5 रेटिंग स्टार ये आपकी गाड़ी आपको मिल जाती है। इसमें जो इंजन है वो भी भाई कम नहीं है, बहुत तगड़ा है। इसमें आपको मिलता है 1.2 लीटर का टर्बो चार्ज्ड रिवोट्रॉन इंजन आपको मिल जाता है, जो कि ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का है और 3 सिलेंडर इंजन है भाई। इसकी पावर ना 118 BHP की पावर प्लस 170 Nm का टॉर्क गाड़ी आपको दे देती है, जो कि बहुत ही अनबिलीवेबल है। और आप जब इस गाड़ी को चलाते हैं ना तो मतलब ये वो चीज़ें महसूस होती हैं, एकदम रॉकेट बन जाती है गाड़ी।
जब आप इसको स्पोर्ट मोड में डालेंगे, अलग अलग मोड आपको इसमें मिलते हैं। वेल दोस्तों, ये गाड़ी सिक्स स्पीड में आ जाती है और प्रोजेक्टर बेस हेडलैम्प्स आपको इसमें मिल जाते हैं, वो भी हैलोजन वाले, चूँकि आपको सर्दियों में बहुत हेल्प करते हैं, नो डाउट। और यहाँ पे दोस्तों अगर बात की जाए गाड़ी के साइड प्रोफाइल के बारे में तो वेल मारुति ब्रेजा बेसिकली क्या है, three nine nine five M की मिलती है, हल्की सी दो एम एम की नेक्सॉन से थोड़ी सी ज़्यादा है। विड्थ के बारे में बात की जाए सत्रह सौ नब्बे एम एम, हाइट सोलह सौ पचासी एम एम और विड्थ जो है बेसिकली वो नेक्सॉन से कम है और हाइट क्या है थोड़ी सी ज़्यादा है, आपकी 80 एम एम हाइट मिलेगी, ज़्यादा मिलेगी आपको मारुति के ब्रेजा में। Two fifteen oblique sixty R sixteen का टायर साइज आपको मिल जाता है। व्हील कवर आपको देखने के लिए मिलेंगे। वन नाइन्टी एट एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। बड़ी सी क्लैडिंग आपको मारुति के ब्रेजा में देखने के लिए मिलेगी और अगर आप इसको साइड से देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपको पंच जैसी लुक लगेगी दोस्तों। वेल देख सकते हैं ओआरवीएम में आपको इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाता है और साथ में body colour door handles plus में बॉडी कलर ओआरवीएम आपको मिल जाते हैं। शार्क एंटीना मिलेगा और आपको स्पॉइलर भी देखने के लिए मिल जाता है। नो डाउट ये गाड़ी देखने में तो बहुत बेहतर है, हर एक चीज़ बहुत ही परफेक्टली आपको मिल जाती है। और सबसे शानदार बात दोस्तों क्या है, इस गाड़ी की प्राइसिंग तकरीबन नौ लाख चौंसठ हज़ार रुपये इसकी एक्स शोरूम कीमत है दोस्तों। इस टाइम पे प्राइस थोड़े से बढ़े हुए, नौ लाख चौंसठ हज़ार रुपये एक्स शोरूम कीमत में है, ऑन रोड तकरीबन ग्यारह लाख में पड़ जाती है। अब अगर बात की जाए नेक्सॉन के बारे में दोस्तों तो ये आपको आठ लाख नब्बे हज़ार रुपये की एक्स शोरूम कीमत में पड़ती है, ऑन रोड ये आपको दस लाख में पड़ जाता है। तकरीबन दोनों गाड़ियों में एक लाख का डिफरेंस है। वेल इसके साइड प्रोफाइल भी इससे भाई व्हील कवर आपको मिल जाते हैं, प्लस ये बॉडी कलर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। प्लस में साथ में दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इसके जो ओ आर वी एम है उसमें इंडिकेटर तो मिलेगा ही मिलेगा, बट क्या है कि ये आपका ऑटो फोल्डिंग ओ आर वी एम, यानी कि जब आप गाड़ी को लॉक करेंगे तो ऑटोमेटिकली इसके जो ओ आर वी एम क्लोज हो जाते हैं और आप अनलॉक करेंगे तो ओ आर एम आपके ओपन हो जाते हैं। ये बहुत ही बेस्ट थिंग है, आपको क्लैडिंग देखने के लिए मिल जाती है। ब्लैक कलर की ओ आर एम आपको मिलेंगे, ब्लैक कलर के डोर हैंडल्स आपको मिल जाते हैं। और ये है आपकी दोस्तों की लॉक का बटन आपको मिल जाता है, एक मैनुअल की मिलेगी, प्लस में सेंटर लॉकिंग वाली फ्लिप की आपको इसमें देखने के लिए मिल जाती है। प्लस में आप लाइट भी ऑन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने अभी इसे अनलॉक किया हुआ है और ये आपके O R M automatically open हो जाते हैं, जो कि ऑटो फोल्डेड ओ आर एम आप जिनको हम कहते हैं दोस्तों। इसमें आपको रूफ रेल भी देखने के लिए मिलेगी, सिल्वर कलर की रूफ रेल आपको मिल जाती है। इसकी बात की इसकी लेंथ three nine nine three M M की दोस्तों है और विड्थ one eight one one M M की। पच्चीस सौ एम एम का व्हील बेस आपको मिलता है मारुति के ब्रेजा में, चौबीस सौ अट्ठानवे का व्हील बेस मिलता है दोस्तों। नेक्सॉन में दो एम एम का आपको कम मिलेगा, जो कि ज़्यादा कुछ बहुत बड़ा नहीं है। अगर बात की जाए वी एक्स आई के रियर लुक के बारे में तो डी फॉगर आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। टेल लैम्प इसकी बहुत खूबसूरत है भाई, सच में बहुत ज़्यादा प्यारी है। स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग आपको मिल जाती है। फोर पार्किंग सेंसर्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। कैमरा वगैरह तो आपको इसमें नहीं मिलेगा, कैमरा आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच में दोस्तों। और ना ही आपको वाइपर वगैरह मिलेगा। हाँ, डिफॉगर वगैरह आपको ज़रूर देखने के लिए मिल जाता है। और अगर इसकी बात की जाए बूट स्पेस के बारे में तो इसका बूट स्पेस 328 लीटर यानी कि 328 लीटर का दोस्तों मिलेगा। पार्सल ट्रे वगैरह आपको इसमें नहीं दी जाती है।
328 लीटर का बूट स्पेस आपको मिल जाता है। बहुत ही शानदार और बहुत ही बेहतर चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी। इसका जो स्पेयर व्हील है सेम साइज़ का आपको मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं सारे इक्विपमेंट्स आपके रखे हुए हैं। स्पेयर व्हील यहाँ पे रखा हुआ है जो कि बिल्कुल एग्जैक्टली सेम साइज़ में आपको देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, स्टील रिम के साथ में आएगा। और ये है इसका रियर प्रोफाइल। हाइड्रोलिक आपको टेलगेट आपको देखने के लिए मिल जाता है इसका। बहुत ही ज़बरदस्त लुक के साथ में आ जाती है न्यू मारुति ब्रेजा। अब अगर बात की जाए नेक्सॉन के साथ में दोस्तों, नेक्सॉन के साथ में भी सेम कंडीशन है। रियर में टेल लैंप आपको मिल जाती है, नेक्सॉन की बैजिंग आपको देखने के लिए मिलेगी, फोर पार्किंग सेंसर प्लस में दो रिफ्लेक्टर भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। बट यहाँ पे आपको कोई भी वाइपर वॉशर ऐसा कुछ आपको नहीं मिलेगा। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं डिफॉगर वगैरह आपको इसमें नहीं मिलेगा। डिफॉगर आपका एड ऑन हो जाता है आपके ब्रेजा में, बट यहाँ पे आपको डिफॉगर नहीं मिलेगा। नेक्सॉन की बैजिंग आपको मिल जाती है। फोर पार्किंग सेंसर आपको मिलेंगे। इसमें तो सेवन इंच का टच स्क्रीन सिस्टम भी नहीं है, तो खैर आपको एंड्रॉयड और जो आपका कैमरा है वो आपको आफ्टर मार्केट लगवाना पड़ेगा या कंपनी से अलग से लेना पड़ेगा। इसका बूट स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा है। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको साढ़े तीन सौ लीटर का बूट स्पेस आपको मिल जाता है। पार्सल ट्रे आपको यहाँ पे भी नहीं मिलेगी। रियर सीट हंड्रेड परसेंट फोल्डेबल है, फिक्स आपको मिलती है। बूट लैंप भी आपको इसमें प्रोवाइड किया जाता है। और इसका जो स्पेयर व्हील है वो भी बिल्कुल सेम साइज़ का आपको मिलेगा, सो that आपको बिल्कुल भी परेशानी ना हो। इसका जो इमरजेंसी स्पेयर व्हील है बिल्कुल आपका सेम साइज़ का है दोस्तों। तो ये है रियर प्रोफाइल टाटा की नेक्सॉन का। फाइव स्टार रेटेड दोस्तों गाड़ी है। Hill assist, hydraulic brake assist, ये सारे फीचर्स आपको इसमें मिलेंगे। अब अगर बात की जाए इंटीरियर के बारे में तो सबसे पहले चलते हैं मारुति के ब्रेजा में दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह तो खैर बेस मॉडल सेकंड बेस में नहीं मिलेगा, बट हाँ इंटीरियर थोड़ा सा प्रीमियम आपको देखने के लिए मिल जाता है, जस्ट बिकॉज ब्लैक एंड थोड़ा सा सिल्वर का, सिल्वर का सॉरी ग्रे कलर का आपको इंटीरियर हल्का सा आपको मिलेगा देखने के लिए, जो कि गाड़ी को काफ़ी बेहतर बना देता है। और वी एक्स आई के वेरिएंट में ही आपको हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन भी आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त बात है भाई, बहुत बढ़िया चीज़। चारों पावर विंडो आपको डोर पे मिल जाती है। आप ओ आर वी एम को इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टमेंट कर सकते हैं, लाइक ओपन कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं, प्लस में एडजस्ट भी कर पाएंगे। बहुत अच्छी बात है दोस्तों। ये गाड़ी फोर रेटेड स्टार है। यहाँ पे देख सकते हैं लॉक अनलॉक का बटन आपको मिल जाता है।
Safety wise no doubt Brezza मतलब काफ़ी हद तक बेहतर और पहले से बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर की गई है। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आपका इंटीरियर बहुत ही प्रीमियम देखने के लिए मिल जाता है। फोर स्पीकर्स मिलते हैं, प्लस में दो ट्विटर्स आपको इसमें देखने के लिए मिलेंगे। ये है आपका हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन, आप अपनी हाइट के अकॉर्डिंगली ऊपर नीचे जैसा चाहे वैसा एडजस्टमेंट कर पाएंगे। इसका हेडरेस्ट आपको मिल जाता है, आप अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर लीजिए। और ये है आपका डैशबोर्ड। पहले अगर बात की जाए स्टीयरिंग के बारे में दोस्तों, तो स्टीयरिंग में बेसिकली क्या है कि कुछ मीडिया कंट्रोल्स आपको मिलेंगे। पुश स्टार्ट स्टार्ट स्टॉप का बटन आपको नहीं मिलेगा, की से आपको ऑन ऑफ करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं दो airbags as a safety purpose से मिलते हैं। Anti theft device, hill assist, ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं। A B A B S, E B D, E S C, दो एयरबैग्स, ये सारे फीचर्स आपको इसमें मिलेंगे। सेवन इंच का टच स्क्रीन सिस्टम आपको मिल जाता है, जो कि Android Auto and Apple CarPlay की कनेक्टिविटी के साथ में आएगा। ट्रैक्शन कंट्रोल भी भाई इसमें मिलेगा, बहुत बिंदास। इंजन आइडल स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन भी आपको इसमें मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है और आपको माइलेज को बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस करता है। लॉक प्लस में दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आपका कॉल रिसीव एंड कट करने के लिए ऑप्शन आपको मिलेगा स्टीयरिंग में ही। और ये है आपका digital instrument cluster, semi digital actually है। लेफ्ट साइड आपका आरपीएम है, राइट साइड आपका स्पीडोमीटर मिलेगा और बीच में आपको एक स्क्रीन दी जाती है जिसमें कि आपको कार की कौन से दरवाजे ओपन है ये सारा चीज़ दिखाएगा। प्लस में कुछ मैनुअल चीज़ें आपको मिल जाती हैं, लाइक कितने किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है, क्या एवरेज दे रही है, फ्यूल गेज वगैरह सारी चीज़ें आपको वहाँ पे देखने के लिए मिल जाती हैं। और इसका सेवन इंच का टच स्क्रीन सिस्टम जो कि काफ़ी बेहतर है। आपको सिर्फ कैमरा इसमें लगवाना पड़ेगा, पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच में आपको बहुत अच्छा कैमरा आपको मिल जाएगा after market. Automatic climate control आपको मिल जाता है, डुअल हॉर्न भी आपको इसमें दिए जाते हैं दोस्तों। फ्रंट एंड रियर डिफॉगर आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। इसका जो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है ना बहुत शानदार है। और साथ में दोस्तों इसके एसी के जो कंट्रोल से काफ़ी प्रीमियम मिल जाते हैं। नीचे टॉयलेट का चार्जिंग सॉकेट आपको मिलेगा, एक यूएसबी पोर्ट आपको मिल जाता है। फाइव ईयर मैनुअल स्पीड के साथ में गाड़ी आ जाती है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं इसका गियर, इसमें अगर एक गियर और होता तो मज़ा आ जाती, बट कोई ना, फाइव गियर भी बेस्ट है। और यहाँ पे बीच में दो कप होल्डर रखने के लिए स्पेस दिया गया है दोस्तों। और ये है डैशबोर्ड। और चलते हैं भाई अपने ग्लव बॉक्स में, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर आपको मिल जाता है। लेफ्ट साइड आपका वेंटी मिरर है विथ फ्लिप। राइट साइड दोस्तों आपको देखने के लिए मिल जाता है टिकट होल्डर। बीच में आपको रीडिंग लैंप मिलेगा, फ्रंट एंड रियर में बोथ साइड आपको रीडिंग लैंप मिल जाता है देखने के लिए।
सो, ये है आपकी न्यू मारुति ब्रेजा 2023 का मॉडल है भाई, बहुत बिंदास है और इसका जो माइलेज है वो बहुत ही तगड़ा है। ये मतलब गारंटीड है कि नेक्सॉन से आपको बेहतर मिलेगा माइलेज मारुति के ब्रेजा में, बिकॉज पेट्रोल में एआरआई माइलेज जो 17 बता रही है कंपनी, वो आपका नेक्सॉन में बता रही है और 20 बता रही है ब्रेजा में। बट मैंने एक्चुअली ऑनरशिप रिव्यू भी किया हुआ है जिसमें कि ब्रेजा का माइलेज 20 से 21 लोगों ने निकाला हुआ है स्मार्ट हाइब्रिड में। बट हाँ, पेट्रोल में नेक्सॉन में कम मिलता है, 13 से 14 का मिलता है, जो कि ऑनर्स ने मेरे को बताया है। यहाँ पे भी आपको चारों पावर विंडो मिल जाती हैं, ड्राइवर साइड की विंडो आप देख सकते हैं दोस्तों। लॉक अनलॉक का बटन आपको मिलेगा, ओआरएम के लिए आप ऊपर से कंट्रोल कर पाएंगे, इलेक्ट्रिक एडजस्टमेंट के साथ में आता है। यहाँ पे आपको हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन दोस्तों आपको नहीं मिलेगा, आप सीट को आगे पीछे एडजस्टमेंट कर पाएंगे, बट यहाँ पे हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन आपको इसमें नहीं दिया जाता है। सीट नेक्सॉन की रियर वाली बहुत ही कंफर्ट है, बिल्कुल ऐसा लगता है सोफ़ा लगा हुआ है। ये मतलब बहुत अच्छी बात है इस गाड़ी की। अवेल यहाँ पे देख सकते हैं स्टीयरिंग में कंट्रोल्स की अगर मैं बात करूँ तो भाई कंट्रोल्स आपको इसमें नहीं दिए जाते हैं। नॉर्मल सा हॉर्न आपको मिलेगा कि आपको देख सकते हैं मैनुअली आपको इससे गाड़ी को स्टार्ट करना पड़ेगा। एक आपको फ्लिप की दी मिलती है, एक आपको नॉर्मल की आपको मिलती है बेसिकली। यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, राइट साइड आपकी लाइट्स के कंट्रोल, लेफ्ट साइड आप वाइपर्स के कंट्रोल आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। ये है आपका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है, बड़ा मज़ा आता है इसको देख के सच में। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बीच में आपको स्पीडोमीटर दिखाएगा, बहुत ही प्यारा लगता है। फ्यूल गेज वगैरह आपको राइट साइड मिलेगा। स्टीयरिंग को आप ऊपर नीचे कर पाएंगे। इसमें आपको ऑडियो सिस्टम मिलता है, एक्चुअली कोई भी आपको टच स्क्रीन वगैरह इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको नहीं मिलेगा। टू डिन का ऑडियो सिस्टम मिलेगा, 4 स्पीकर्स आपको इसमें दिए जाते हैं। आप आफ्टर मार्केट इसको लगवा सकते हैं। साथ में दोस्तों देख सकते हैं ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल इस गाड़ी में आपको नहीं मिलेगा। फ्रंट के लिए डिफॉगर, रियर में डिफॉगर इसमें नहीं आता है दोस्तों। ये है आपका डैशबोर्ड जो कि थोड़ा सा छोटू सा लग रहा है, इसे अगर अपग्रेड कर देते तो आई थिंक काफ़ी बेहतर है। बट एक्चुअली ये सेकंड बेस मॉडल है तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं दे सकते हैं। हाँ, बेस में आपको ये सारी चीज़ें नहीं आती है, सेकंड बेस में आपको ये ऐड ऑन कर दिया जाता है। तो भाई इतनी सारी चीज़ें हैं नेक्सॉन के सेकंड बेस में। चार्जिंग पॉइंट नीचे मिल जाता है और इसमें आपको 6 गियर बॉक्स दिए जाते हैं, प्लस में 3 ड्राइविंग मोड आ जाते हैं, इको, सिटी और स्पोर्ट मोड आपको मिल जाता है, जिसमें कि आप अपनी गाड़ी को रॉकेट बना सकते हैं स्पोर्ट मोड में। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी मेरे को। और भाई इसका ग्लव बॉक्स तो बहुत ही शानदार है, काफ़ी बड़ा ग्लव बॉक्स मिलता है और अपने खोलने का तरीका भी बड़ा अच्छा है इसका। देख सकते हैं हर एक चीज़ के लिए बहुत ही परफेक्टली स्पेस आपको इसमें दिया जाता है। डायरी रखने के लिए सन ग्लास होल्डर है, बीच में एलईडी का टेल एलईडी आपको यहाँ पे लैंप मिल जाता है देखने के लिए। माइक वगैरह आपको यहाँ पे प्रॉपर देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों।
इंटीरियर नो डाउट कहीं ना कहीं आपको भी मारुति ब्रेजा का ज़्यादा बेहतर लगेगा सेकंड बेस के वेरिएंट में। अब चलते हैं रियर में। तो ब्रेजा में अगर आप इंटीरियर करेंगे रियर साइड में जो फैमिली बैठेगी तो तीन लोग बहुत आराम से बैठ सकते हो। तो तीन लोगों के लिए अलग अलग बिल्कुल आपको एक सेपरेटली सीट बेल्ट ऑफर की जाती है। अब पीछे भी सीट बेल्ट बहुत ही ज़रूरी है, पावर विंडो वगैरह आपको मिल जाता है, इनसाइड डोर डोर हैंडल्स आपको नॉर्मल मिलेंगे। देख सकते हैं दोस्तों तीन लोगों के लिए सेपरेटली अलग अलग सीट बेल्ट यहाँ पे दी जाती हैं। हेडरेस्ट भी आपको मिलेंगे और हेडरेस्ट एडजस्टेबल है। और ये क्या भाई, बहुत शानदार रियर में एसी वेंट भी आपको मिल जाते हैं। मीन्स फैमिली वाले मेंबर को अब ये कहने की ज़रूरत नहीं कि मेरी तरफ भाई पंखा घुमा दो, आप खुद घुमाइए, खुद मज़े कीजिए। प्लस में नीचे चार्जिंग पॉइंट भी आपको मिल जाता है। तो overall no doubt plus point ज़्यादा हो रहे हैं मारुति ब्रेजा की तरफ में। लेकिन एक बात आपको भूलनी नहीं चाहिए कि एक लाख रुपए एक्स्ट्रा भी पड़ रहा है भाई, ये भी तो देखने की बात है। अब चलते हैं नेक्सॉन की तरफ में। तो भाई नेक्सॉन की तरफ अगर आप रियर में एंटर करेंगे तो एक चीज़ मैं कहूँगा जो कि बहुत शानदार है, इसकी रियर की सीट। अगर आप फैमिली में ले रहे हैं मम्मी पापा के लिए कि आप उनके मम्मी पापा को कंफर्ट मिले, तो भाई नेक्सॉन से बेहतर कुछ नहीं है सच में। मतलब इसकी जो रियर की सीट है अल्टीमेट है, बिल्कुल मतलब सोफ़ा लगा हुआ है सीट में, ये वाला मज़ा देती है टाटा की नेक्सॉन। मुझे बहुत पसंद आई पर्सनली और इसकी सीट बहुत कंफर्टेबल है। रियर में हालांकि आपको एसी वेंट्स वगैरह आपको नहीं प्रोवाइड किए जाते हैं, नॉर्मल सा आपको मिलेगा। इसके ऊपर के वेंट में अगर जाते हैं तो फिर आपको वहाँ पे एसी देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों ये है टाटा नेक्सॉन और मारुति ब्रेजा के बीच में कंपैरिजन। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वेल अगर आप मेरी राय जानना चाहते हैं तो भाई मुझे कहीं ना कहीं इस प्राइस में मारुति ब्रेजा ज़्यादा बेटर लग रही है। अब आप बताइए कि आप कौन सी बेहतर लग रही है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। Thank you so much.